आपका स्वागत है दरन भी इशो क्लिप्स नेम बस देखते रहो और सीखते रहो जो आपने कहा कि आगोरी गालियां देते हैं आपक्छली खुद का पुनिया ट्रांसवर कर रहा है काफी हद तक जब आप अगोरी को सुनते हो ना तब अगोरी की गाली के पीछे भी प्यारी होता है आप मिले हो बहुत सारे अगोरी से मिला हूँ मैं मनी करनी का मैं लास्ट येर मैं वारानसी में था 2022 में मन्थ में और उस वक्त मैंने अगोर पीठ की मुलाकात ली थी अगोर पीट के जो संस्थापक थे वो थे बाबा किनाराम आज से चार सदी पहले, 400 साल पहले 16 वी सदी में बाबा किनाराम बहुत बड़े अगोरी हो गए भारत के वन अफ दे मोस्ट रिनाउंड अगोरी जिन्हें कहा जाता है और ये कहा जाता है कि जब उनका जन्म हुआ वो तीन दिन तक रोए नहीं थे स्वयम ब्रह्मा विश्नु महेश सादू के रूप में उनके घर आये थे उनके जो पिता थे अकबर सिंग और माता मंसा देवी उनके थ्रू उन्होंने अपने इस बालक को हाथ में लिया ब्रह्मा विश्नु महेश्निया और उनके कान में एक मंत्र फूका था तब जाकर बालक रोया था तीन दिन के पाथ इतना तेजस्वी बालक था जब उनका जन्म हुआ तब और 117 साल जीये थे 170 यर्स उनकी आयू थी अगोरी की और बाबा किनराम के पास इतनी शक्तियां थी कि एक बार एक मुर्दा तेर कर जा रहा था गंगा नदी से और उन्होंने अपने एक गुरू थे बाबा कालू राम जी गुरू कालू राम जी और उन्होंने कहा कि देखो मुर्दा जा रहा है तो बाबा किनराम ने कहा नहीं मुर्दा नहीं है वो जिन्दा है तो कालू राम ने कहा साबित करके बताओ सिद्ध करके बताओ जिन्दा है तुरंद ही बाबा किना राम ने कहा ए राम जी आवन राम खड़े हो और एक दो गाली दी साथ में और तुरंद वो जो मुर्दा जा रहा था वो तुरंद हक्का बक्का रहकर खड़ा हो गया और अपने पाउं से चलता हुआ बाबा के पास आया और फिर ये कहा जाता है कि पूरी जिंदगी वो राम जियावन राम अगोरी बनकर बाबा के शिश्य बनकर उनके साथ रहे थे ये उनका वो था और ये भी एक कहानी है कि शाह जहां को उन्होंने डांट लगाई थी एक बार वेन शाह जहां को कांधार का किला सिद्ध करना था और बाबा किनराम उस समय का कांधार महाभारत टाइम का गांधार जो गांधारी जहां से थी और आज का अफगानिस्तान तो वहाँ पे एक बार गए और बाबा किनराम ने कहा कि उन्होंने स्वागत किया शाहजाहने उनका और बाबा कीनरा ने आशिरवात दिये कि जात तुझे जो तेरी जो मनसा है तेरी जो इच्छा है वो पूरी हो जाएगी तो कांधार का किला उन्होंने जीत लिया फिर उततर भारत में एक बार वो वापिस आए और शाजा उस टाइम पे वहीं पे था और अपना मुम्तास की ताज महल करा रहा था उसका निर्मान चालू था और उसी में डूबा हुआ था तो उसने बाबा किनरम के उपर ध्यान नहीं दिया जब बाबा किनरम महल में आये तब तो बाबा किनरम को अपना ये अपमान लग उनको हर्दूत किया गया वहां से बाबा की नरम ने शाप दिया उसी वक्त शाह जहां को कि तु जिस गम में डूबा हुआ है वही गम तुझे ले डूबेगा और तेरा ही बेटा तुझे तेरी राजगदी से निकाल फेकेगा और थोड़े ही दिनों में वास्तों में ऐसा ही हुआ कि औरंग जेब ने शाह जहां को जेल में बंद करवा दिया और उसकी जो सत्ता थी वो खतम हो गई तो इतने पावरफुल संत थे कि जिन्होंने मोगल सामराज्य भी देखा हुआ था और इतने प्रोग्रेसिव अगोरी थे कि जातपात का जो भेद था वो भी उन्हो को भी डीकोड करने की कोशिश करो क्योंकि अगोरी बहुत बार आपको आशिरवात देते लेकिन आप उस आशिरवात को समझ नहीं पाते हो क्योंकि आपको ये लगता है कि अच्छा ये तो मुझे निकाल रहा है यहां से मुझे गालिया दे रहा है आपको क्यों मिलना था साधना के बार में जानने के लिए नहीं मुझे एक क्यूरियोसिटी थी मैंने अगोरपीट के बारे में बहुत सुना था जब मैं वारानसी था उस वक्त सुबह मेरा एक रिच्यूल था कि चार बजे मैं काशविश्वनात मंदिर में जाता और बगवान के द्वार पर दर्शन करके फिर वापस आता तो जब वापस आता था हर रोज रास्ते में बीच में विजही चोराहा पर अगोरपीट का ये दर्वाजा आता और आप गर दर्वाजा देखोगे ना उसका वहाँ पर तीन खोपरियां रखी हुई है तो मेरे जो बचपन का जो एक मेरे अंदर का जो परक है ना चोटा वाला उसे वह खोपरियां ये हड़ी वड़ी ये सारी चीज़े बहुत पसंद है तो मुझे हर रोस क्यूरोसिटी हो दी थी कि मुझे यहाँ पर जाना एक दिन पता नहीं कब जाने को मिलेगा तो एक दोपेहर को मैं ऐसे ही गूम रहा था वारा नसी में और फिर बीच में वीजे चोरा हा आया और तुरंत वो खुला हुआ था गेट जब सुबे जाता था गेट खुला हुआ नहीं होता था क्योंकि बहुत साथ बजे के आसपास मैं निकल वापिस आ जाता था होटेल के उपर लेकिन दोपेहर को गेट खुला हुआ था तो मैंने सुचा आज दर्शन करके आता है इसका मैं दर्शन करने के लिए गया मैंने वहां के बारे में जाना बाबा किनाराम के बारे में जाना उनकी किताबे खरीदी बहुत सारी अगुर रिलेट बहुत सारी किताबे खरीदी क्योंकि मुझे मेरी एक किताब लिखनी थी जो हाल ही में रिलीज हुई अगुरेश्वर करके गुजराती में जो बुजी ही नहीं है वो दुनी बाबा किनाराम ने प्रजवलित की थी और आज की तारिख में भी वहाँ पर प्रसाद के तौर पर आपको उस दुनी में से भभूत दी जाते है और ये कहा जाता है कि अगर वो भभूत आप कोई भी बिमारी में अगर आप मुँ में रखके एक बार भगवान का नाम ले लो बाबा किनाराम का नाम ले लो तो आपकी बड़े से बड़ी विमारी भी खत्म हो जाती है और ये बहुत सारे किस्से देखने को मिले है वहाँ पे ही बाबा किनाराम ने क्रिम कुंड को स्थापित किया है और क्रिम कुंड में माहिंगलाज स्थापित है पूरे विश्व में सिर्फ दो जगापे माहिंगलाज exist करती है एक है पाकिस्तान में जहां पे उनकी शक्ती पीठ है और दूसरी क्रिम कुंड में वारानसी में क्योंकि एक कनेक्शन बाबा किनाराम का मेरी भूमी के साथ भी है जहां से मैं बिलॉंग करता हूँ सवराश्ट राजकोट नस्तीक में ही जुनागर्ड में गिरनार बहुत ही बड़ा एक स्पिरिच्वल माउंटेन है वहाँ पे ही पगवान दत्तात्री ने अपनी तपस्या की थी गुरु गोरकनात भी वहाँ पे ही आये थे तो बाबा किनाराम ने भी अपनी तपस्या वहां से की है गिरनार से और बाबा किनाराम ने गुजरात के कच में भी बहुत सारी तपस्या की थी कच में जब वो तपस्या कर रहे थे कच की खाड़ी में तब उनको हर रोज एक स्त्री पोजन देने के लिए आते थी और उनकी जो दुनी रहती थी तपस्या की उनको 10-12 साल का एक बटुक भहरव वो स्वयम उने शाफ करते थे उनकी सफाई करते थे ये कहा जाता है कि भहरव स्वयम उनके वहाँ पे थे और मा स्वयम उने बोजन कराने आते थे एक बार बाबा की नराम को curiosity हुई कि आप कौन है जो मुझे मेरे जैसा अंजान को हर रोज इतना चलके इतनी विशम दुरगम परिस्तिती में खाना खाने के लिए देने के लिए आती हो आप तब उस स्त्री ने मुस्कुरा के कहा कि मैं वही हूँ जिनकी आप तपस्या कर रहे हो मैं ही हूँ मा हिंगलाज और मेरा समई हो चुका है आप मुझे काशी ले चलिए मुझे वहाँ पर आकर स्थापित होना है और तब जाकर ये कहा जाता है कि बगवान मलब बाबा किनाराम जी ने मा को यहाँ से लेकर उनके पास वरदान मांगा कि आप क्रिम कुन में आकर स्थापित हो जाएए और वहाँ पर सारे बगतों का कल्यान कीजिए तो ये थी बाबा किनाराम की कहानी जो मुझे इतनी ज़्यादा फैसिनेटिंग लगी कि उसके उपर पूरी अभी I'm thinking to write a book क्योंकि ये बात ये घटनाए इतने बड़े अगोरी के बारे में आज तक कोई चीज बता ही नहीं चलिये लोगों को तो उसको ऐसे ही बहुत सारे क्लिप्स अप्लोड की हैं इस चैनल पर चैनल को एक्स्प्लोर करो देखते जाओ और सीखते जाओ झाल